मेरे प्यारे देश्वासियों, आजका ये बजेट इंट्रिम बजेट तो है ही, लेकिन ये बजेट इंक्लूजीव और इनोवेटिव बजेट है। इस बजेट में continuity का confidence है। ये बजेट विक्सीद भारत के चार स्थम युवा, गरीब, महला और किसान सभी को एमपावर करेगा। निर्मला जी का ये बजेट देश के भविश के निर्मार का बजेट है। इस बजेट में 2047 के विक्सीद भारत की नीव को मजबूत करने की गारंटी है। मैं निर्मला जी और उनकी टीम को बहुत बहुत बधाई देता हूँ। साथियों इस बजेट में युवा भारत की युवा आकांग्शाओं का भारत की यंग एस्पिरेशन्स का प्रतिमिम्ब है। बजेट में दो महत्वपूर नीने ले गए हैं। रिसर्च और इनोवेशन पर एक लाग करोड रुप्य का फंड बनाने की गोशना की गए। बजेट में स्टार्ट अफ को मिलने वाली टैक्स शुट के विस्तार का भी एलान किया गया है। साथियों इस बजेट में फिस्कल डेफिसिट को नियंत्रण में रखते हुए है। कैपिटल एक्सपेंडिचर को ग्यारा लाख ग्यारा हजार एक सो ग्यारा करोड रुप्य की एतिहासे उचाई दी गई है। अर्थ सास्तियों की भाषा में कहें कोई एक प्रकार से स्वीट स्पोर्ट है। इससे भारत में 21 सदी के आधुनिक इंफ्रास्टर करके निर्मार के साथ ही युवंगों के लिए अन्गिनित रोजगार के नए अवसर तयार होंगे। बजेट में बंदे भारत स्टेंडर की 40,000 आधुनिक बोगियात बनाकर उन्हें सामान्य यात्री ट्रेनों में लगाने का एलान किया गया है। इसे देश के अलग-अलग रेल रूट पर करोड़ों यात्रियों में आराम दायक यात्रा का अनुभव बढ़ेगा। साथियों हम एक बड़ा लक्ष ताय करते हैं उसे प्राप्त करते हैं और फिर उसे भी बड़ा लक्ष अपने लिए ताय करते हैं। गरीबयों के लिए हमने गावों और शहरों में चार करोड़ चे अधी घर बनाएं। हमने दो करोड़ महलाओं को लगपती दीदी बनाने का लक्ष रखा था। अब इस लक्ष को बढ़ाकर तीन करोड लगपती दीदी बनाने का कर दिया गया है आईश्मान भारत योजना ने गरीबों की बहुत मदद की है अब आंगनवाडी और आशा वरकर उन सब को इस योजना का लाब मिलेगा साथियों इस बजेट में गरीब और मद्दमबर को एमपावर कर दे उनके लिए आएके नए अउसर बनाने पर भी बहुत जोड दिया गया है रूप टॉप सोलर अभियान में एक करोर परिवारों को सोलर रूप टॉप के मादम से मुप्त बिजली प्राप्त होगी इतना ही नहीं सरकार को अतिरिक्त बिजली बेच कर लोगों को पंद्रा से बीस हजार पतिवर्ष की आए भी होगी और यहर परिवार को होगी साथियों आज जीस इंकम टैक्स रेविशन स्कीम की गोशना की गई है उससे मद्द्र के करीब एक करोर लोगों को बड़ी राहत मिलेगी पिछली सरकारों ने सामान्य मानवी के सिर पर दसकों से यह बहुत बड़ी तलवार लटका कर रखी थी आज इस बजेट में किसानों के लिए भी बहुत महत्पों और बड़े निर्णे लिए गए नेनो डियेपी का उप्योग हो पश्वों के लिए नहीं योजना हो संकोदा योजना का विस्तार हो और आत्मन निर्भर ओयल सीड़ भ्यान हो इससे किसानों की आए भड़ोगी और खर्च कम होगा मैं एक बार फिर सभी देश वास्यों को इस एतिहासिक बजेट के लिए शुब कामनाय देता हूं बहुत बहुत धन्यवाद